यूँ तो आप सब जानना चाहते होंगे कि आखिर इस बार बॉल्वूड की मशूर अधाकारा तिपिका बड़कुन कहां और किसके साथ मनाएंगे वैलंडाइन डे तो चिंता मत कीजे क्योंकि हम इस सवाल का जवाब लेकर हाजर हो गए हैं तो जानकारी दे दें कि बॉल्वूड की नमबर वन हिरोई दिपिका बड़कुन किछले दिनों पहुची थी एक अवर्ड फूंक्शन में जिसका नाम था वोलेयर अवर्ड 2018 जहां पहले तो सारे सिलिप्टीज का किया गया स्वागत और फिर सबको अवर्ड भी दिया गया जहां सबसे पहले बॉल्वूट के डिरेक्टर साजित नाडाडबला को मिला आवार्ड तो वहीं फिर इम्तियाज अली और बॉल्वूट के मशूर सिंगर और कम्पोजर एयार रह्मान को भी अवार्ड दिया गया लेकिन इस इवन्ट में जो सबसे ज़ादा लाइम लाइट में थी वो और कोई नहीं बनकि डिपिका बाड़ को थी जी हां इस अवार्ड फंक्शन में डिपिका काफे सुन्दर देख रहीं थी तो वहीं जब उनसे एक रिपोर्टर ने पूछा कि वो किस के साथ और कहा मना रही है अपना वैलेंटाई तो सुनिये दिपिका ने मुस्कुरा कर क्या जवाब दिया तो चलिये अब दिपिका के बादों को सुनकर तो ऐसा ही लगता है कि वो या तो हमें बताना नहीं चाहती या फिर वो इतनी महनती हैं कि वो अपने फिल्मों पर बस ध्यान देना जाती है ऐसी तमाम और पगों को जानने के लिए, सब्सक्राइब करना ना भूले हमारा चानल, टॉपनीज जास्परी, टॉपनीज से काजल की रिपोर्ट